गुड इवनिंग एक पोस्ट मार्केट एनालिसिस करके देखते हैं जो हमने थर्टी फर्स्ट के लिए बैंक निफ्टी की एनालिसिस की थी। uh, कि मार्केट में वो चीज़ें होती हुई दिखी या नहीं दिखाई दी। अगर आपको याद होगा कि प्रीवियस वीडियो जो हमने थर्टी फर्स्ट अप्रैल के लिए थर्टी फ़र्स्ट मार्च के लिए बनाया था, उसमें हमने कहा था कि तीन चीज़ें हो सकती हैं कि या तो मार्केट जो है वो फ्लैट ओपन हो अपने उसी लास्ट प्राइस जहाँ पे उसने बंद किया था, या गैप डाउन ओपन हो या गैप अप ओपन हो। तो ये तीन कंडीशंस में हमारे तीन अलग अलग स्ट्रैटेजीज थी कि हम क्या करेंगे। गैप अप के लिए बोला यह गया था कि अगर गैप अप ओपन होता है तो हम फ़ॉरेन एंट्री नहीं लेंगे, हम वेट करेंगे कोई एक पैटर्न बनने की, एक एक जब हमारा एक सिस्टम तैयार हो जाएगा और हमें लगेगा कि हम ट्रेड ले सकते हैं तभी हम ट्रेड लेंगे। तो आ, वैसा ही हुआ कि आज गैप अप ओपन होता है। गैप अप ओपन होने के बाद हमें ट्रेड नहीं लेना है जब तक कि हमें एक पैटर्न नहीं दिखाई दे। तो गैप अप फाइनल अपना ये करीब 40,500 तक गया, फिर इसने एक थोड़ा करेक्शन लिया। तो हमें ये एक रेंज पता चल गई कि ये 40,500 से ऊपर नहीं जा रहा, ये एक हमें रेजिस्टेंस मार्क हो गया और यहाँ पर जब ये आया 40,350 ये हमारा एक सपोर्ट बना। अब हमें यहाँ पे इंतज़ार करना था कि आगे क्या प्राइस एक्शन होता है। लेकिन ये देखें आप, जो इसने एक ट्रेंड लाइन बनाई, इसने इस ट्रेंड लाइन को कभी भी ब्रेक नहीं किया, तो करेक्शन उसके बाद से कुछ फर्दर बड़ा करेक्शन आ नहीं पाया। तो जब करेक्शन आएगा नहीं तो हम एंट्री लेंगे कैसे, क्योंकि मार्केट बुलिश था तो हमें कभी भी पुट साइड का ट्रेड नहीं करना है, हमें अगेंस्ट द मार्केट नहीं जाना है। तो वो हमारी पहली एक कंडीशन हो गई कि अगर मार्केट सेंटिमेंट बुलिश है तो हमें पुट साइड का ट्रेड नहीं लेना है, हमें कोशिश ये करनी है कि हमें कॉल साइड का ही ट्रेड लेना है। कॉल साइड के ट्रेड लेने के लिए अगर गैप अप है, ऑलरेडी 300-400 पॉइंट ऊपर हो चुका है, तो हमें कहीं ना कहीं उस करेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी ना, तभी तो हम वापस कॉल साइड के लिए जा पाएंगे। वो करेक्शन एज सच इसमें आया नहीं और ये मार्केट लगभग पूरे दिन ये छोटे-छोटे कैंडल्स बना के एक ही रेंज में घूमता रहा, ना इस ट्रेंड लाइन के नीचे आया, ना इसने कोई ऐसा मेजर ऊपर की तरफ गया। हाँ, कोई कह सकता है कि अरे हम यहाँ पे खरीद लेते हैं फोर्टी थाउजेंड पे और फाइनल ये फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तो थ्री हंड्रेड पॉइंट्स तो आए थे, तो हमें लेना चाहिए था। लेकिन आप एक बात ये समझें कि अगर आप बैंक निफ्टी का नेचर देखें तो इसमें जो मूव्स होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं। पूरे दिन भर में अगर इसने एक साइड में 300 पॉइंट्स का मूव बनाया है तो ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगर आप इसे लेके बैठेंगे तो ये बढ़ा तो 300 पॉइंट, लेकिन आपका जो, जो जिस स्ट्राइक प्राइस पे आपने लिया है, जो आपने प्रीमियम दिया है, वो प्रीमियम उस तेज़ी से नहीं बढ़ेगा क्योंकि टाइम लग रहा है आपका। तो जो टाइम का टाइम जो है वो आपके अगेंस्ट में है बिकॉज आप बायर हो। हाँ, अगर आप सेलर होते तो ये आपके लिए अच्छा मौका था, क्योंकि एक साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करें, हम हैं ऑप्शन बायर, और दूसरी तरफ है ऑप्शन सेलर। ऑप्शन सेलर जब ऑप्शन बेचता है तो वो आराम से मार्केट में बैठता है, क्योंकि उसको टाइम उसके अगेंस्ट में नहीं है। लेकिन जब ऑप्शन बायर ऑप्शन को ख़रीदता है, चाहे वो कॉल ख़रीदे या पुट ख़रीदे, तो उसको जिस पॉइंट ऑफ व्यू से उसने इसे ख़रीदा है कि मीन्स अगर कॉल ख़रीदा है तो ये सोचा होगा कि मार्केट ऊपर जाएगा, या अगर पुट ख़रीदा है तो ये सोचा होगा कि मार्केट नीचे जाएगा, वो चीज़ जल्दी होनी चाहिए। अगर उसमें टाइम लगेगा तो जो टाइम डिके है उसका नुकसान होगा कॉल बायर को, मतलब ऑप्शन बायर को। होता यह है कि हम होते हैं ऑप्शन बायर, लेकिन हम अपनी साइकोलॉजी डेवलप करते हैं कि हम ऑप्शन सेलर हैं, हम ले लेते हैं और उसके बाद बैठ जाते हैं। तो ये ये आपको एक अपना माइंडसेट बदलना पड़ेगा। अगर आप ऑप्शन बायर हैं then आपको वहीं पे बाय करना है जहाँ पे मूव जो है वो तेज़ आए। तो आज कोई भी बाइंग ना करने की वजह यही थी कि बहुत ही छोटे कैंडल्स थे, कोई साइड का मूव दिखाई नहीं दे रहा था। रिस्क था अगर हम पुट की तरफ जाते, क्योंकि आप देखें कि पुट कभी भी सस्टेन नहीं हो पा रहा था। आ, वापस एक कैंडल लगती थी, फिर वही चार पॉइंट ऊपर दो पॉइंट नीचे, ऐसे ही चलता चलता रहा था। अगले दो दिन के लिए मार्केट बंद था, तो अगर हमारा कोई भी एक मूव गलत हो जाता, मान लें कि हमने पुट ख़रीदा और वो नीचे नहीं आया, तो फिर हम या तो उसको लॉस पे बुक करते या फिर दो दिन पोजीशन होल्ड करते। दो दिन पोजीशन होल्ड करने का मतलब है कि सैटरडे एंड संडे आपका टाइम डिके ज़बरदस्त होता, यूँ ही आपका जो प्रीमियम है उसमें काफ़ी आपको लॉस हो जाता। तो ये तीन चार रीज़न थे जिसकी वजह से आज हमने कोई भी आ, आ, कोई भी सौदा नहीं लिया। आ, ये समझना ज़रूरी है कि हमने आज भले कोई प्रॉफिट नहीं कमाया, लेकिन हमने अपनी तरफ से कोई लॉस नहीं किया। तो अगर आपका दिन ऐसा जाता है कि आप प्रॉफिट भले ना बना रहे हो, लेकिन अगर आप लॉस नहीं कर रहे हैं तो फिर भी आप ये समझ लें कि आप प्रॉफिट में हैं, क्योंकि आपका फर्स्ट ऑप्शन जो आपकी प्रायोरिटी है वो ये है कि आपको अपना कैपिटल बचाना है। आप पास पैसा होगा, मार्केट आपको मूव देगा, लेकिन जब आप ये सोचोगे कि नहीं मुझे ट्रेड करना ही करना है, मुझे कैसे भी करके आज दो ट्रेड तो करनी ही है, अगर इस माइंडसेट से आप जाएंगे तो मार्केट आपके सारे पैसे ले लेगा, और जब उसे एक्चुअल में मूव आएगा, जब आपको सच में ख़रीदना चाहिए, उस वक्त आपके पास कुछ नहीं होगा। आज हम क्योंकि ऑप्शन की शुरुआत कर रहे हैं तो धीरे-धीरे इन चीज़ों को समझना ज़रूरी है कि कई बार ना ख़रीदना भी जो है वो एक मुनाफे का सौदा होता है, जो हमने आज किया कि हमने कोई भी कॉल या पुट हमने नहीं ख़रीदा, क्योंकि मार्केट ने हमें कोई एक डेफिनेट डायरेक्शन जो थी वो नहीं बताई। बाकी जैसा आपने देखा हुआ है कि जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस थे वो उसी के हिसाब से मूव किया। ये ट्रेंड लाइन थी, ट्रेंड लाइन को उसने पूरे दिन भर फॉलो किया। तो ओवरऑल जो एक सिंपल मेथड है उसी को हम लेके चलेंगे, इसे समझने के लिए धीरे धीरे हम इस पर प्रैक्टिस करते रहेंगे और हम कॉल या पुट तभी खरीदेंगे, हम कोई भी पोजीशन तभी बनाएँगे जब हम पक्का होगा कि हाँ हमें यहाँ से मूव मिलना है, अपनी तरफ से कोशिश करके। कई बार ऐसा भी होता है कि आपने अपनी पूरी एनालिसिस करके आपने बिल्कुल सही ट्रेड लिया, लेकिन किसी वजह से वो ट्रेड नहीं भी चलता, ऐसा भी होगा। आ, आपको स्टॉप लॉस भी आपका हिट होगा, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर हमें साफ दिखाई दे रहा है कि सामने से कोई भी पोजीशन नहीं बनती है तो ज़बरदस्ती उस ट्रेड में जाने का कोई मतलब नहीं है। इसी तरीके से हम आगे भी करेंगे कि हम एक दिन पहले एनालिसिस करेंगे कि हमें अगले दिन क्या करना है, उसके बाद हमने उसे क्या किया, अगले दिन हम उसे कितना इम्प्लीमेंट कर पाए, उस पर भी डिस्कशन होगा, ताकि एक जो हमारी जो जर्नी है, ऑप्शन ट्रेडिंग एक बहुत ही मुश्किल काम है और बहुत ही रिस्की काम है। लेकिन अगर इसे समझ के किया जाए और थोड़ा अपने इमोशंस को कंट्रोल करके किया जाए तो आप इसे कर सकते हैं, इम्पॉसिबल नहीं है। देखिए, अगर दुनिया में कोई चीज़ है और लोग उसे करते हैं तो इम्पॉसिबल तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि नहीं कोई कर सकता, ऐसा तो नहीं है, लेकिन मुश्किल काम है। और जैसे हम इक्विटी में अब तक इन्वेस्टमेंट करते आए हैं उससे, और ये बिल्कुल अलग चीज़ है, इसमें आपको डिसीजन क्विक लेने पड़ते हैं, आपकी चार्ट के बारे में आपकी समझ होना ज़रूरी है, आप को अपना कैपिटल प्रोटेक्ट करके चलना होता है क्योंकि आप टाइम के अगेंस्ट लड़ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन धीरे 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 आप इसे समझते जाएंगे। और अगर आप कहीं आपको लगता है कि ये मेरे टाइप का बिजनेस नहीं है, मैं ऑप्शन में कंफर्टेबल नहीं हूँ, तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप इसे ना करें। लेकिन समझने के लिए, किसी चीज़ को जानने के लिए, नॉलेज लेने के लिए ये बुरी चीज़ नहीं है। भले आप इसमें ट्रेड ना करें, लेकिन आपको इसे पता होना चाहिए। और आगे भी जब हम वीडियोस बनाएंगे तो और धीरे-धीरे चीज़ें आपको क्लियर होती चली जाएंगी। इससे एक, एक फ़ायदा आपको ज़रूर होगा कि आपकी टेक्निकल एनालिसिस जो है वो बेहतर हो जाएगी। आप भले इसे जो चीज़ सीख रहे हैं वो आप ऑप्शन बाइंग एंड सेलिंग में ना यूज़ करके अगर आप कल को अपने इक्विटी में भी यूज़ करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अब अगला वीडियो जो बनाएंगे वो इस बात पे होगा कि हम मंडे के दिन हमें मार्केट में क्या हो सकता है, बिल्कुल वैसे ही सोचेंगे न्यूट्रल होके कि अगर गैप अप होता है तो क्या करना है, गैप डाउन होता है तो क्या करना है, और अगर फ्लैट ओपन होता है तो क्या करना है। यही तीन चीज़ें होंगी, तो अपने को इन तीनों के लिए तैयार होके जाना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.